हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी के तब फेवरेट स्टॉक में जैहन और आज हम बात करने वाले हैं येस बैंक के बारे में येस बैंक में दोस्तों कुछ जवरदस्त अपडेट आई हुई है जिसे दोस्तों हमें जानना बहुत जरूरी है बहुत से डीटेल इन्वेस्ट दोस्तों यहाँ पर सेलिंग करके जा रहे हैं जो एजन्सी से जो अथौर्टी से वो दोस्तों यहाँ पर एक अच्छा व्यू सामने रख रही है इस अपडेट को सुनकर दोस्तों आपके हो सोड़ जाने वाले हैं इस वीडियो को एंट तक जरूर देखेगा आपको बहु पिंटुल की साइट की उपर और यहाँ पर कुछ अपडेट्स दिख लिते हैं अभी के टाइम पर दोस्तों यह जो स्टॉक है वो 11 रुपए 15 पैसे पर ट्रेड होता हुआ न जरा रहा है आज पर दिन दोस्तों यहाँ पर हमें 5 पैसे की अपसाइट दिखाई दी लेकिन दोस्तों इस पे जो न्यूज आई है उसके अकॉर्डिन दोस्तों यहाँ पर तक्रीबन हमें 20 परसेंट की एक अपसाइट दिखना चाहिए थी लिए चलता हम दोस्तों आपको में सीधा और सीधा इसके वॉल्यूम की तरफ और यहाँ पर देखें तक्रीबन दोस्तों ला दोस्तों यहाँ पर जवर्दस दिलिवरी कॉंटिटी भी उठाई गई है पीच्छी का दोस्तों रीजन क्या है यह भी हम जानेंगे तक क्रीबन 78 परसेंट लोग उसके यहाँ पर बाइंग करना चाहते हैं जबकि 9 परसेंट लोग बोल्ड करना चाहते हैं सबसे पहली वहीं दूसरी तरफ जो अथार्टीस हैं पहले इंडिया रेटिंग और अब क्रिसल जो है यहाँ पर अपनी रेटिंग को इंक्रीज करके हुई नजरा रहे हैं इंडिया रेटिंग के बाद दोस्तों अब क्रिसल ने भी यस पैंक पर अपनी रेटिंग को इंक्रीज किया ह देखें यहाँ पर लिखा हुआ है क्या लिखा हुआ है क्रिसिल है अप्ग्रेटिड दा रेटिंग और यहाँ पर कहा गया है तो deposit में दोस्तों यहाँ पर बहुत ही अच्छी एक stability नजर आई है इतना अबला crash हो गया दोस्तों लेकिन मैं आपको बता दूँ जो normal एक consumer था जिसका पैसा दोस्तों यह बैंक में जबा था उसका एक रुपए भी नहीं टुपा बैंक ने सब के पैसे लोटाए है और अब उन consumer का दोस्तों भरोसा बहुत जादा है यह बैंक के प्रतिश देखें यहाँ पर लिखा हुआ है the rating agency also revised the rating for bank certificates of deposits from A2 plus to A1 so deposits जो है दोस्तों उसमें पहले A2 plus की rating थी पहले भी अच्छे rating ही थी लेकिन इसे अब एक कदम और बढ़ा दिया गया है इसे दोस्तों अभी A1 कर दिया गया है यहाँ पर देखें दोस्तों लिखा हुआ है yes bank total deposit has increased 1.63 trillion as June 30 and from 1.17 trillion a year ago तो अब देखे 1.17 से 1.63 दोस्तों trillion हो चुका है मतलब काफी अच्छा दोस्तों यहाँ पर हमें एक growth दिखाई दी है और साथी में दोस्तों अब देखें यह उसके पहले 1.05 trillion था मास 31st 2020 की हम बात कर रहे है the proportion of current account and saving account पर तब कासा जो होता है दोस्तों उसमें काफी अच्छा एक improvement नज़र आया है एक trend नज़र आया है improving का यहाँ पर देखे लिख दो it's showing an improving trend the share of कासा deposits stood at 27.4% as on June 30, 2021 as against 25.8% so 25.8% से दोस्तो 27.4% दोस्तो हुआ यह एक बड़ी growth है कासा deposits पे so दोस्तों जो एक authority वाली एक rating company है वो दोस्तों इस bank को काफी ही बहतर बता रही है और साथी में दोस्तों उनका साब साब कहना है कि yes bank is continuously improving और उनका जो trend है improvement का वो काफी ही ऊपर जाता हुआ नज़र आ रहा है तो यह दोस्तों बहुत ही अच्छी बात है अच्छा दोस्तों यह हुगे पहले कब दूसरी ख़बर दोस्तों यहाँ पर क्या हुई है चलिए वो भी देख लेते हैं देखें उस्तों दूसरी ख़बर यहाँ पर लिखी हुई है 12 entities express interest in yes bank ARC proposal हम सभी जानते हैं कि asset reconstruction company के बारे में दोस्तों yes bank अभी खुद प्रयास कर रहा है और उसने proposal देने के लिए बहुत लोग को बुला था तो यहाँ पर बारा लोगों ने दोस्तों proposal दिया हुआ है देखे लिखा हुआ है yes bank limited has received expression of interest from surgeon investor for for setting up an asset and reconstruction company with the private sector lender as the minority partner two people aware of the development some of the private equity firm who have shown the interest including group field asset management पहला दोस्तों RS SSG, Octree, Capital Management, JC Flour, Vardhe Capital दोस्तों ऐसे ही बारा नाम आपको यहाँ पर दिखाई देंगे अब yes bank को दोस्तों choose करना है कि उनके criteria में कौन सी यहाँ पर जो firm है वो correct बैठती है, सही बैठती है और मैंने ख्याल से बहुत जल दोस्तों यह asset reconstruction जो ARC है उसके लिए भी वो किसना किसी एक को choose करके definitely अपने NPA वाले जो एक मामले को खितम करने कोशिश करेंगे क्योंकि yes bank जल्दी से जल्दी अपने NPA वाले मामले को खितम करना चाहता है वो जानता है उसके रास्ते में सबसे बड़ा जो एक रुकावट है वो NPA ही है otherwise yes bank बहुत ही अच्छा एक business कर रहा है काइंकी ने उसके दोस्तों वो इपने आप कोई इंप्रूफ करते हैं लेकिन उसके जो पुराने पाप है जो दोस्तों NPA है वो उसके साथ नहीं छोड़ते दोस्तों इसलिए कही न कहीं yes bank की हालत अभी इतनी बत्तर नजर आती है तो अगर ARC का मामला दोस्तों किसी तरीके से अगर इन में से कोई एक firm लेकर यहां से एक अच्छा कासर पैसा recover कर लेती है तो आप मान कर चले दोस्तों की yes bank की सारी problem दोस्तों खतम हो जाएगी दोस्तों मैंने जब पहले वीडियो बनाया था तो मैंने आप बदाया था कि yes bank क्या क्या रखा हुआ है दोस्तों इस क्राइट एरिये बर इन सभी firm से कौन सा firm अभी correct बैठता है yes bank definitely दोस्तों इसका announcement करेगा और जैसे ही दोस्तों करेगा इसका announcement मैं आपके definitely go news लेकर आ जान का है तो please कितनी quantity और कितने सालों के लिए उसे आप comment box में बता सकते हैं दोस्तों कर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले पसंद ना है जो बिस लाइक कर सकते हैं यहां तक वीडियो दिखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत कर दोस्तों आप सकते हैं ।